दोस्तों, कतर से एक बहुत ही शॉकिंग न्यूज़ हमारे सामने आ रही है, जहां पर आठ फॉर्मर नेवी ऑफिशियल्स को इंडिया के डेथ पेनल्टी वहां पे दी गई है। ये अपने आप में बहुत ही कंसर्निंग सिचुएशन है इंडिया और कतर के रिगार्डिंग। आने वाले टाइम के अंदर क्या हो सकता है, इंडिया के पास क्या अब ऑप्शंस हैं, कैसे इन आठ नेवी ऑफिशियल्स को वहां से छुड़ाया जा सकता है, ये सारी चीज़ें आज हम डिस्कस करेंगे। उसी तरह से यहाँ पर अगर हम बात करें ईडी की, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट की, तो यहाँ पर देखो पिछले दिनों के अंदर भी हमने बहुत सारे इनके देखी किस तरह की इनकी रेड और सर्चेस होती हैं। तो यहाँ पर ईडी के बारे में हमें समझना ज़रूरी है, जो कि अभी करंटली राजस्थान गवर्नमेंट या राजस्थान कांग्रेस लीडर्स के ऊपर यहाँ पे सर्च किया गया है। तो ईडी के बारे में जो पूरा डिस्कशन था वो पिछले लेक्चर्स के अंदर हमने ऑलरेडी कर रखा है, तो ये चीज़ें भी आपको पता होनी चाहिए। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज के सेशन की। डेट है आज की 27 October 2023 एंड आप सभी का स्वागत है आज के प्रीलिम बूस्टर News Discussion के अंदर। चलते हैं पहले टॉपिक की तरफ, जो मैंने आपको बताया कि कतर दोहा के अंदर आठ फॉर्मर नेवी ऑफिसर्स को डेथ पेनल्टी यहाँ पे दी जा रही है। अब यहाँ पर इस मुद्दों को आखिर समझने की कोशिश करते हैं। देखो एक्चुअल में ना ये जो आठ नेवी ऑफिसर्स है अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट इनका काम रहा है, ठीक है, एक्स नेवी ऑफिसर्स अब तो, तो इनको अगर आप मैं बताऊँ ना, जैसे फॉर एग्जांपल इंडिया की जो डिफरेंट डिफरेंट वॉरशिप्स हैं, इनको यहाँ पर इन ऑफिसर्स ने कमांड किया है। एट द सेम टाइम जो आप जानते होंगे ना प्रवासी भारतीय दिवस के बारे में, तो प्रवासी भारतीय सम्मेलन के अंदर ना इनमें से कुछ ऑफिसर्स को अवार्ड वगैरह भी काफ़ी मिल चुके हैं। तो अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट ये पर्सनैलिटीज हमें यहाँ पे देखने को मिलती हैं। अभी मुद्दा क्या है? अभी मुद्दा ये है कि दरअसल में कतर के अंदर एक हमें एक कंसल्टेंसी देखने को मिलती है जिसका नाम है Dahra global technologies and consultant services Doha Qatar के अंदर। अब यहाँ पर ना इस पर्टिकुलर कंसल्टेंसी हमारे और जो हमारे इंडियन सिटीजन्स हैं इनके ऊपर कुछ आरोप लगे हैं, मैं आपको समझाता हूँ। ऑल्दो ये जो आरोप है ना पूरी तरह से इनको पब्लिक नहीं किया गया है, पर फिर भी न्यूज़ इन्फॉर्मेशन के थ्रू हमारे पास जो इन्फॉर्मेशन है उसके हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। एक्चुअल में क्या है, जो कतर है ना वो इटली से सबमरीन्स यहाँ पे परचेज कर रहा है, ठीक है ना, जिनकी स्टेल्थ कैपेबिलिटीज हैं। अब हमारे जो लोग हैं ना, ये जो आठ में navy officers, ex navy officers की बात कर रहा हूँ, इनके ऊपर आरोप ये लगाया गया है कि ये भैया ये स्पाई या जासूसी कर रहे थे इसी चीज़ के रिगार्डिंग। कुछ इन्फॉर्मेशन होगी जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है उसी के रिगार्डिंग यहाँ पे जासूसी कर रहे थे। और एक्चुअली ये मुद्दा और भी गंभीर इसलिए भी हो जाता है कि ऐसा बोला गया है कि ये इंडिया के लिए जासूसी नहीं कर रहे थे, ये जासूसी कर रहे थे इसराइल के रिगार्डिंग। अब देखो इसमें कितना सच है कितना झूठ है ये तो बाद में ही हमें पता लग पाएगा जब इंडियन हमारी इंडियन गवर्नमेंट का कहीं ना कहीं पूरा प्रॉपर बयान आएगा। पर अभी के लिए ये जो आरोप लगाए गए हैं ये काफ़ी अपने आप में बहुत ही कंसर्निंग है। और एक्चुअली अगर आप नोटिस करो, जब हम बात करते हैं ना कतर और इंडिया की, तो कतर और इंडिया अपने आप में फ्रेंडली कंट्रीज हैं। आपको देखने को मिलेगा कि इंडिया के आठ लाख जो लोग हैं वो यहाँ पर कतर में काम करते हैं, ठीक है ना, आठ लाख इंडियंस वहाँ पे वर्क करते हैं। एट द सेम टाइम हमारे जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं वो भी यहाँ पर पहले प्राइम मिनिस्टर बने थे जिन्होंने कतर का दौरा किया। एट द सेम टाइम हमारी जो फॉरेन मिनिस्टर थी सुषमा स्वराज जी, वो भी यहाँ पर कतर जाके आई थी। तो अपने आप में ना <clears throat> इंडिया और कतर के रिलेशन अच्छे रहे हैं पिछले कुछ टाइम के अंदर, पर अगर पिछले एक साल की बात करो तो थोड़ा सा यहाँ पर ना कंसर्न्स भी देखने को मिले हैं। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। लास्ट टाइम ना एक पॉलिटिकल पार्टी बीजेपी जो है उनकी एक स्पोक्स पर्सन थी, उन्होंने इस्लाम के अगेंस्ट काफ़ी नेगेटिव कमेंट्स कर दिए थे टीवी के ऊपर। उसके बाद कतर पहली कंट्री बनी थी। कतर क्या थी? It was the first country जिसने इंडियन गवर्नमेंट को बोला था कि आप भैया माफी मांगिए। एक फॉर्मल अपॉलोजी यहाँ पे डिमांड करने वाली पहली कंट्री कौन थी? कतर थी। दूसरी बात अगर मैं आपको बताऊं, अभी जैसे देखो इंडिया का स्टैंड, इंडिया का स्टैंड डेफिनेटली हमेशा पीस की साइड रहा है कि हमें शांति की तरफ है, पर कतर को यहाँ तक ना ऐसा काफ़ी सारी रिपोर्ट्स हैं जो बता रही हैं कि कतर को ना काफ़ी ज़्यादा जो लगाव है वो पैलेस्टीनियन कॉज के साथ है, वो पैलेस्टीन के साथ पूरी तरह से खड़ा हुआ है कतर। पर इंडिया का कुछ झुकाव हमें इसराइल की तरफ भी देखने को मिला, ऐसा कतर का भी मतलब you know ऐसे ही परसेप्शन बनी। उस वजह से भी ऐसा देखा गया कि कतर और इंडिया के रिलेशनशिप ना अपने आप में थोड़ा सा इनमें खटास आती हुई देखने को मिल जाती है। तो ये कुछ कंसर्न्स थे जो हमें देखने को मिले हैं आज के टाइम के ऊपर। बाकी देखो इंडिया कतर के साथ जो एलपीजी हो गया, लिक्विड नेचुरल गैस हो गया, इनकी डिपेंडेंस के लिए ज़रूरी है। हमारी जो एनर्जी सिक्योरिटी है हम उसको उसको पूरा करने के लिए कतर हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सिमिलरली कतर के साथ भी हम बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें शेयर करते हैं, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें डेफिनेटली दोनों कंट्रीज़ के लिए इंपॉर्टेंट हैं, पर अपने आप में ये जो मुद्दा होना है ये इंडिया इससे डेफिनेटली काफ़ी कंसर्न सिचुएशन हमें देखने को मिल जाती है। अब इन आगे वाले टाइम के अंदर देखो इंडिया के पास क्या ऑप्शन है। देखो इंडिया का ना ये भी मानना है कि प्रॉपर ना एक फेयर ट्रायल सबको नहीं मिला। <clears throat> कहने का पॉइंट क्या कि जो आठ फॉर्मर नेवी ऑफिसर्स की हम बात करें ना, इनकी प्रॉपरली बात नहीं सुनी गई। तो इनकी प्रॉपरली बात सुनी जाए, इनके जो कंसर्न्स हैं उनको देखा जाए। अब इंडिया के पास डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस हैं कि लीगल अपील करे इस केस के अंदर, इस केस को दोनों सरकारें आपस में डिप्लोमेटिकल तरीके से इसको रिजॉल्व कर दें, प्रधानमंत्री जी के लेवल के ऊपर भी इंटरवेंशन किया जा सकता है ताकि इनको पार्डन या माफ़ी दी जा पाए, and at the same time एक इंटरनेशनल कैंपेन भी बनाया जा सकता है ताकि क्लीमेंसी के लिए अपील की जाए। बाकी देखो कतर का भी ना आप नोटिस करोगे, कतर का भी ना ऐसा कोई है, भले ही छोटी कंट्री है पर अपने आप में इंपॉर्टेंट बहुत है। कतर की जैसे हम बात करते हैं ना, अभी जैसे तालिबान की बात हुई तो तालिबान के और जो अफगान उस टाइम जो यूएस का विड्रॉल था तालिबान से, तो वहां पर जो मीटिंग्स हुआ करती थी वो कतर के अंदर ही हुआ करती थी। तो इस तरह से अगर आप नोटिस करोगे तो कतर का भी ना अपना आप में डिप्लोमेटिक क्लाउड काफ़ी अच्छा है। तो दोनों देखो फ्रेंडली कंट्रीज हैं, पर इस तरह के कुछ मुद्दे होते हैं जिनकी वजह से कुछ कंसर्न्स आ जाते हैं। तो डेफिनेटली ये मुद्दों को हमें आपस में डिप्लोमेटिक ढंग से ही सॉल्व कर लेना चाहिए ताकि ये मुद्दे ना बढ़े और इंडिया की जो फ्रेंडली कंट्रीज हैं उनके साथ रिलेशनशिप्स और भी बेहतर हो पाए। आई होप ये पूरे मुद्दे को आप अच्छे से समझ गए होंगे। आगे वाले टाइम्स के अंदर जो भी डेवलपमेंट्स होंगी हम उनको डेफिनेटली डिस्कस कर ही लेंगे। नेक्स्ट टॉपिक की तरफ चलते हैं, दैट इज प्रगति प्लेटफॉर्म के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। सर अब प्रगति क्या है? देखो प्रगति की यहाँ पे फुल फॉर्म ये है, proactive governance and timely implementation. देखो एक्चुअली आप समझने की कोशिश करो, हमारी ना चाहे आप सेंट्रल गवर्नमेंट की बात कर लो, चाहे आप बात कर लो स्टेट गवर्नमेंट की, कोई भी स्टेट गवर्नमेंट की बात कर लो, बहुत सारे हम ना प्रोजेक्ट्स वगैरह अनाउंस करते रहते हैं कि हाँ जी भैया ये प्रोजेक्ट करेंगे वो प्रोजेक्ट करेंगे, पर अनाउंस करना एक चीज़ होती है एंड कहीं ना कहीं उनको फुलफिल करना एंड ऊपरली उनको टाइमली ढंग के अंदर उनको इम्प्लीमेंट करना, ये अपने आप में बहुत बड़ा चैलेंज होता है। तो क्यों ना हमारे पास एक एक ना ऐसा समझो जैसे एक एक्सेल की शीट नहीं होती, समथिंग उसके सिमिलर की जैसे समझो, एक आपके पास सामने शीट आ जाएगी, उस शीट के अंदर ना आपको सारा पता लगता रहेगा कि भैया हमारी सरकार के ये सारे प्रोजेक्ट्स थे, हमारी स्टेट गवर्नमेंट के ये कुछ प्रोजेक्ट्स थे, इनका ये स्टेटस था, हमने 2030 तक लेट से इंप्लीमेंट करना था, अभी 2023 है तो हमने क्या क्या चीज़ें कर ली, कितना कितना उसके रिगार्डिंग डेवलपमेंट हो गया, क्या क्या चीज़ें बची हुई हैं। जब हमारे सामने सारी चीज़ें सामने दिख जाएंगी तो कहीं ना कहीं हमें पता लग जाएगा यार अच्छा ये वाला काम तब तक कंप्लीट करना था पर अभी तक तो कुछ भी काम नहीं हुआ, तो कैसे आगे वाले आने वाले टाइम के अंदर हमें अपनी स्पीड बढ़ानी पड़ेगी। आई बात समझ में? तो प्रगति प्लेटफॉर्म ना यही चीज़ को इंश्योर करता है कि कहीं ना कहीं जो हमारे इंपॉर्टेंट प्रोग्राम्स, इंपॉर्टेंट जो प्रोजेक्ट्स होते हैं उनको मॉनिटर करना, उनको रिव्यू करना, कुछ चेंजेस लेके आने हुए तो उनको यहाँ पर डिस्कस करना। अब ध्यान रखने वाली बात यह है कि ये अपने आप में थ्री टियर सिस्टम है। कहने का मतलब क्या है, यहाँ पर आपका प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस है, साथ साथ यूनियन गवर्नमेंट के सेक्रेटरीज हैं और चीफ सेक्रेटरीज ऑफ स्टेट्स। तो स्टेट्स और सेंटर के बीच में यहाँ पे लिंकेज है, तो एक तरह से यहाँ पर कोऑपरेटिव फेडरलिज्म भी है, क्योंकि एक ही स्टेज के ऊपर आपकी सरकार आ गई है, आपकी जो स्टेट के चीफ सेक्रेटरीज है वो यहाँ पर आ चुके हैं, और इससे अकाउंटेबिलिटी और ट्रांसपेरेंसी तो आप समझ ही पाओगे कैसे बढ़ रही है। हर किसी को पता है ना यार, देखना पड़ेगा डेटा, प्रधानमंत्री जी खुद बैठ के, ठीक है ना, ये देखो आप प्राइम मिनिस्टर जी खुद बैठ के देख रहे हैं यार कि कौन सा काम कहाँ तक हो चुका है। तो कहीं ना कहीं जो जवाबदेही है वो तय की जा पाएगी, हमारे पास प्रॉपर इन्फॉर्मेशन है, ई ट्रांसपेरेंसी इससे प्रमोट हो रही है। तो यहाँ पर आपका डिजिटल डेटा मैनेजमेंट हो गया, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का यूज़ किया जा रहा है, जियो स्पेशल टेक्नोलॉजी का यहाँ पे यूज़ किया जा रहा है ताकि इन चीज़ों को अच्छे से इंप्लीमेंट किया जा पाए। अब एक चीज़ आपको और ध्यान में रखनी है कि आखिर इस सिस्टम को बनाया किसने है। तो ध्यान रखना कि ये जो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस टीम है इसको इसने बनाया है, and at the same time यहाँ पर एनआईसी यानी कि नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर ये भी इन्वॉल्व था। तो पीएमओ तो चलो सर हमें पता है प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की बात होगी, ये एनआईसी क्या है? एनआईसी ना दरअसल में आपकी जो मीटी मिनिस्ट्री है, मीटी मिनिस्ट्री मतलब आपकी जो ministry of electronics and information technology वाली मिनिस्ट्री है ना, वो यहाँ पर उसी के अंतर्गत हमें एक सेंटर देखने को मिलता है, एनआईसी नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर। तो बेसिकली एनआईसी करता क्या है, ये हमारी सरकार का क्या है, टेक्नोलॉजी पार्टनर है। कुछ भी टेक्नोलॉजी के रिगार्डिंग दिक्कतें आती है ना, कुछ भी टेक्नोलॉजी के सॉल्यूशंस देने होते हैं हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट को या स्टेट गवर्नमेंट को, तो वो यहाँ पर एनआईसी नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर यहाँ पे दे सकता है। ये बात होगी एनआईसी के बारे में। आई होप आपको प्रगति प्लेटफॉर्म समझ आ गया होगा। अगले टॉपिक की तरफ चलते हैं, न्यूट्रिएंट बेस्ड फर्टिलाइजर सब्सिडी। पहले तो ना देखो आपको मैं मुद्दा समझाने की कोशिश करता हूँ कि आखिर न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी होती क्या है। देखो ध्यान से समझना, एक होता है हमारे पास यूरिया, एक होता है यूरिया के अलावा जितने भी फर्टिलाइजर हो गए, जैसे फॉर एग्जांपल आपने एमओपी म्यूरेट ऑफ पोटैश के बारे में सुना होगा, तो जो अदर फर्टिलाइजर्स की यहाँ पे बात कर लेता हूँ। तो होता क्या है ना, जो अदर फर्टिलाइजर है वो आते हैं आपके एनबीएस स्कीम के अंतर्गत। एनबीएस मतलब न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी। यूरिया जो है वो यूरिया एनबीएस के अंतर्गत नहीं आता, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट। तो बाकी फर्टिलाइजर आते हैं एनबीएस के अंदर पर यूरिया नहीं आता। दरअसल में ना यूरिया का दाम पता कैसे तय होता है, यूरिया का फिक्स्ड प्राइस होता है कि सरकार तय करेगी कि यूरिया कितने रुपए में बिकेगा। मान लो सरकार ने बोल दिया कि यूरिया पचास रुपए से ऊपर नहीं बिकेगा, तो पचास रुपए उसके सीलिंग लगा दी गई है।
वेयर एज जो बाकी फर्टिलाइजर्स हैं उनकी मार्केट के हिसाब से प्राइस होता है, मतलब मार्केट कहीं ना कहीं उनके प्राइस को डिटरमिन करती है, तो प्राइस इनके ऊपर नीचे हो सकते हैं। तो यहाँ पर तो आप समझ गए होंगे यूरिया के अंदर की फिक्स प्राइस है तो सरकार उस हिसाब से सब्सिडी देती होगी, पर बाकी फर्टिलाइजर के अंदर सब्सिडी कैसे दी जाती है, यहाँ पर समझना कि आपके ना, जैसे मान लो कोई मैन्युफैक्चरर है, ठीक है ना, इस मैन्युफैक्चरर ने जब भी अपने फर्टिलाइजर को बनाया तो उसके अंदर कुछ नाइट्रोजन को यूज़ किया होगा, मतलब फॉस्फोरस हो गया, पोटेशियम हो गया, और इस तरह से डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे उसने अलग अलग न्यूट्रिएंट्स को यूज़ किया होगा। अब ये देखा जाता है कि उसके फर्टिलाइजर के अंदर कितने किलो नाइट्रोजन है, कितने किलो ये है, कितने किलो वो है। जितने किलो होगी ना उस हिसाब से उनको सब्सिडी दी जाएगी। जैसे मान लो ना इसका नाइट्रोजन का वन के जी सब्सिडी तय की जाएगी, फॉस्फोरस की भी इस तरह से, पोटेशियम की भी इस तरह से। फिर उसके मैन्युफैक्चरर के जितने फर्टिलाइजर के अंदर जितने किलो यहाँ पे ये चीज़ मिलेगी उतनी उसको सब्सिडी यहाँ पे दे दी जाएगी। एंड उस हिसाब से उसका दाम, मान लो उसको पर, बन रहा था सौ रुपये के अंदर, फिर हमने देखा कि सब्सिडी इसके ऊपर सत्तर रुपये बनती है, तो इन दी एंड वो मार्केट में तीस रुपये का बिक जाएगा। तो इस तरह से मार्केट प्राइस इस तरह से डिटरमिन होता है यहाँ पर बाकी सारे फर्टिलाइजर का। आई होप ये समझ गए होंगे। तो सरकार ना इस तरह, इस तरह से हर साल क्या करती है, आपके अलग अलग प्राइसेस को अनाउंस कर देती है। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूँ ना नाइट्रोजन की, तो नाइट्रोजन के ऊपर आज के टाइम के ऊपर ना आपको अच्छी खासी सब्सिडी हमें देखने को मिल जाती है। आप लोग सोच रहे होंगे कि जैसे सर सरकार यहाँ पे नाइट्रोजन के लिए फोर्टी सेवन रुपीज़ हो गया, फॉस्फोरस के लिए बीस रुपये, पोटैश के लिए टू पॉइंट एट हो गया, सल्फर के लिए वन पॉइंट एट नाइन, ये क्यों दे रही है सब्सिडी? या अदर I should say कि इस तरह से क्यों किया जा रहा है। देखो इस तरह से करने का परसेप्शन यही है कि पहले तो जो आ, हमारे किसान हैं उसके लिए जो न्यूट्रिएंट्स हैं या जो फर्टिलाइजर हैं वो सस्ते दामों के ऊपर अवेलेबल हो पाए ताकि उनको यूज़ कर पाए। ऊपर से अगर आप नोटिस करोगे ना, हमारी जो सॉइल होती है ना उसके अंदर हमें एनपीके यानी कि नाइट्रोजन, फॉस्फोरस और पोटेशियम, इसकी मात्रा four ratio two ratio one होनी चाहिए, यानी कि इस रेशो के अंदर होने चाहिए। पर हम इतना ज़्यादा हम यूरिया वगैरह यूज़ करते हैं जिसमें नाइट्रोजन ज़्यादा होता है कि हमारे यहाँ पे नाइट्रोजन की मात्रा बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। तो हम ना एक्चुअल में मैन्युफैक्चरर्स को क्या कर रहे हैं, हम उनको ना डिफरेंट डिफरेंट न्यूट्रिएंट्स के ऊपर यहाँ पर इस तरह सब्सिडी देने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसा इसलिए है ताकि मैन्युफैक्चरर इन सब्सिडीज को देखेंगे एंड उसके हिसाब से फिर वो बाकी और जो आपके न्यूट्रिएंट्स है ना वो भी अपने फर्टिलाइजर के अंदर यूज करेंगे, तो एक बैलेंस्ड प्रोडक्शन हो पाएगी इस पर्टिकुलर फर्टिलाइजर की। तो ये यहाँ पर फोकस है। तो ध्यान रखना इस बार सेंट्रल गवर्नमेंट ने चौवालीस हजार करोड़ रुपए इसके लिए ईरमा किया है एनबीएस के लिए। एंड साथ ही साथ अगर आप नोटिस करोगे जो अगर हम बात करें अप्रैल टू अगस्त पीरियड की, तो वहाँ पर चौंतीस हजार करोड़ के की पैसा जो है वो यहाँ पर ऑलरेडी खर्च भी हो चुका है। एनबीएस का मैंने आपको मीनिंग समझा ही दिया किस तरह से four ratio two ratio one को हमें मैनेज करना होता है, तो उसको हम नहीं मैनेज कर पा रहे, तो इसीलिए इस एनबीएस स्कीम को यहाँ पे लाया गया है। साथ ही साथ कौन सी मिनिस्ट्री इसके अंतर्गत आती है, ministry of chemical and fertiliser यहाँ पे हमें मिनिस्ट्री देखने को मिल जाती है। साथ साथ गवर्नमेंट ये भी डिसाइड कर सकती है कि कहाँ पर उस चीज़ को सेल करना है, ठीक है ना, where they can sell and deciding at what prices they can sell, ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। तो ये कुछ पॉइंट्स थे, ये कुछ बेनिफिट्स थे जो डेफिनेटली आपको इसके रिगार्डिंग पता होने चाहिए। अगले टॉपिक की तरफ चलते हैं, दैट इज, देखो एक्चुअल में क्या हुआ है ना कि इंडिया अब आप जानते हो देखो इंडिया और भारत की ना डिबेट काफ़ी लंबे टाइम से चली आ रही है। अब अगर हम बात करें ना अपने आर्टिकल वन की, आर्टिकल वन के अंतर्गत क्लियरली लिखा हुआ है कि India that is Bharat shall be a union of state. कहने का मतलब क्या कि इंडिया का जो नाम है वो इंडिया भी है और भारत भी है। पर पिछले कुछ टाइम के अंदर देखो स्पेशली जब से जो अपोजिशन पार्टीज हैं उन्होंने अपना नाम रखा हुआ है, उनके अलायंस का नाम रखा हुआ है इंडिया, तब से थोड़ा मुद्दा ये और भी ज़्यादा बढ़ चुका है। अभी क्या हुआ था ना, एक एनसीईआरटी की एक कमेटी है, उसने बोला है कि जहां जहां पर इंडिया टर्म आता है ना आपके एनसीईआरटी बुक्स के अंदर, उसको हटा दो, उसकी जगह आप भारत वर्ड का यूज़ करो। इसके अलावा उन्होंने और भी कुछ सजेशंस किए कि जो भी हिंदू किंग्स की जो जीत थी, जो विक्ट्रीज थी, उनको थोड़ा ज़्यादा हाईलाइट किया जाए। जो इंडियन हिस्ट्री है स्पेशली इंडिपेंडेंस के बाद की हिस्ट्री, वहाँ पर उसको थोड़ा हम और एक्यूरेटली दिखा सकते हैं, ठीक है ना। तो ये कुछ इन्होंने यहाँ पे बात करी। तो यहाँ पर ना देखो बहुत सारे जो अपोजिशन पार्टीज हैं उन्होंने इसको अपोज किया। देखो स्पेशली जैसे इंडियन नेशनल कांग्रेस की मैं बात करूँ तो उन्होंने तो यही बोला कि देखो इंडिया भी नाम इंडिया का ही है, भारत भी नाम इंडिया का ही है, तो ये क्यों करना कि इंडिया को हटा दो भारत को डाल दो। तो ये सारी चीज़ें इस तरह की डिस्कशन यहाँ पे चल रही हैं। तो एक बेसिक आइडिया आपने पहले भी इसके रिगार्डिंग डिस्कशन किया हुआ है इंडिया वर्सेस भारत की डिबेट का, तो वो उसके अंदर हमें नहीं पढ़ना, ये पॉलिटिकल मुद्दे हैं। पर आप नोटिस करना कि आर्टिकल वन के अंदर क्लियरली दोनों के दोनों नाम हमारे ही देश के दिए गए हैं, इंडिया भी भारत की भी। तो ये हम ऐसा नहीं है कि एक बढ़िया है दूसरे के ऊपर या दूसरा बढ़िया है, नहीं, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर बहुत ही क्लियरली ये चीज़ मेंशन हुई हुई है कि India that is Bharat shall be a union of state. इसमें कोई द्वंद वाली बात बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। अगले टॉपिक की तरफ आगे बढ़ते हैं, that is SCO, Shanghai Cooperation Organisation. देखो एससीओ के रिगार्डिंग अभी क्या है ना, यहाँ पर ट्वेंटी सेकंड मीटिंग हमें देखने को मिल रही है under the chairmanship of Kyrgyzstan, किसकी? सीएचजी की, council of head of government. देखो यहाँ पर पहले मैं आपको बता दूं, आप ना इसको पॉलिटी के साथ लिंक मत करना। पॉलिटी के अंदर आप जानते हो ना, जब हम बात करते हैं हेड ऑफ गवर्नमेंट की, हेड ऑफ गवर्नमेंट कौन होते हैं? हेड ऑफ गवर्नमेंट होते हैं हमारे प्रधानमंत्री जी, यह पॉलिटी के अंदर डेफिनेशन। और जब मैं बात करता हूँ हेड ऑफ स्टेट की, हेड ऑफ स्टेट कौन होते हैं? हमारे जो प्रेसिडेंट साहब होते हैं। पर यहाँ पर ना ये वाली एनालॉजी काम नहीं आने वाली। यहाँ पर हम पढ़ रहे हैं इंटरनेशनल रिलेशन। इंटरनेशनल रिलेशन के अंदर जो आपका एससीओ है उसका सोचना कुछ अलग है कि इनका मीनिंग क्या होता है। मैं आपको एग्जांपल समझाता हूँ। जैसे ना जब हम बात करते हैं council of heads of state की, ये टॉप मोस्ट बॉडी है किसकी? एससीओ की। इसके अंदर कौन कौन आता है? इसके अंदर आपके जैसे हमारे प्रधानमंत्री जी हो गया, ठीक है, उस तरह से चाइना के जो प्रेसिडेंट हो गया, आपके उस टाइम के प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान के हो गया, पुतिन हो गया जो कि प्रेसिडेंट है। तो ये टॉप मोस्ट बॉडी है एससीओ की, that is council of head of state. उसी तरह से यहाँ पर ना council of head of government आता है एससीओ का। ये लोग एससीओ वाले इसको प्राइम मिनिस्टर काउंसिल भी बोलते हैं। तो यहाँ पर ये मत सोचना कि यहाँ पर भी प्राइम मिनिस्टर ही जा रहे होंगे, नहीं, यहाँ पर हमारे जो finance minister sorry foreign minister है ना, सुब्रमण्यम डॉक्टर एस जयशंकर जी, वो यहाँ पर गए हैं। तो एक्चुअल में होता क्या ना, ये second most second most powerful body है। सबसे ऊपर तो कौन आ गया एससीओ के अंदर? आपका council of head of state, जिसको सीएचएस बोलते हैं। फिर दूसरे नंबर पे आ गया council of head of government, जिसमें उस देश के जो सेकंड मोस्ट पावरफुल पर्सन होते हैं वो जाते हैं। अब इंडिया केस में आप कहोगे सर क्या doctor S Jaishankar second most powerful है? देखो वो बात नहीं है, सरकार की तरफ से किसी को रिप्रेजेंट करना है ना तो उस उस वजह से ये जा रहे हैं। गेटिंग द पॉइंट? ऐसा मत सोचना कि ये क्यों नहीं जा रहा वो क्यों नहीं जा रहा। यहाँ पर आप नोटिस करोगे सारे देशों के ना जो सेकंड मोस्ट के ऊपर पर्सन आते हैं वो यहाँ पर हमें जाते हुए देखने को मिल सकते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप चाइना की बात कर लो, वहां पर उनके जो प्रीमियम है स्टेट काउंसिल के वो यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। तो अभी किसकी यहाँ पे है? Council of head of government की। मैं इसीलिए आपको बोल रहा था इसको पॉलिटी के साथ कंफ्यूज मत करना, पॉलिटी के अंदर बात कुछ और, और होती है या एससीओ के टर्म्स के अंदर बात कुछ और होती है। तो सीएचजी क्या है? सेकंड हाईएस्ट फोरम है। यहाँ पर हमें जानते हैं इकोनॉमी, फाइनेंस, इस तरह के अलग अलग मुद्दे के ऊपर डिस्कशन देखा जाता है। देखो एससीओ के बारे में अगर थोड़ा सा मैं डिस्कशन करने की कोशिश करूं तो 2001 के अंदर हमें इसका फॉर्मेशन देखने को मिलता है। कहां पर? शंघाई के अंदर, ठीक है ना। पहले एक्चुअल में इसका नाम था शंघाई फाइव, 2001 से पहले। एक तो आपसे कोई पूछे कि शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का प्रेडिसेसर कौन सा है, तो दैट इज शंघाई फाइव। फिर बाद में कुछ कंट्रीज साथ में आई, तो आज के टाइम के ऊपर अगर आप नोटिस करोगे ना तो यहाँ पर टोटल नौ कंट्रीज इसकी मेंबर देखने को मिल जाती हैं। हाँ जी बिल्कुल, आठ नहीं है नौ है। ईरान भी अब इसका मेंबर बन चुका है। बाकी तो आप जानते होंगे, ठीक है, इंडिया पाकिस्तान ने 2017 में आई थिंक ज्वाइन किया था, उसके पहले China, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia, Tajikistan, Uzbekistan, तो इस तरह से टोटल नाइन मेंबर कंट्रीज हमें आज के टाइम के ऊपर देखने को मिल जाती हैं। यहाँ पर इनकी दो ऑफिशियल लैंग्वेजेस भी हैं, रशियन और चाइनीज, और इनका फोकस किन के ऊपर है? रीजनल सिक्योरिटी इश्यूज के ऊपर हो गया। कहीं ना कहीं मेंबर स्टेट्स के अंदर आपस में म्यूचुअल ट्रस्ट बिल्ड किया जा पाए, ठीक है ना, अच्छी फ्रेंडशिप बिल्ड की जा पाए अलग अलग नेबरिंग कंट्रीज के बीच में, आपका trade, economy, science and technology हो गया, साथ ही साथ एरिया के अंदर पीस हो गया, सिक्योरिटी हो गया, ये स्टैब्लिश की जा पाए, उसके लिए काम करता है। यहाँ पर आप देखोगे इसकी दो स्टैंडिंग बॉडीज है, एक आपका किसका सेक्रेटरीट देखने को मिल जाएगा जो कि बीजिंग चाइना के अंतर्गत है, एंड साथ ही साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है RATS, regional anti terrorist structure. तो मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन भी इसको इस तरह से इंक्लूड कर लिया जाता है। इसके आपको रैट्स कहाँ देखने को मिलती है? आपको ताशकंद के अंदर। ताशकंद कहाँ पर है आप जानते होंगे, ये है उज्बेकिस्तान के अंदर। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे एससीओ के रिगार्डिंग जो आपको पता होने चाहिए। बिल्कुल यहाँ पे council of head of state और council of head of government के बीच में कोई कंफ्यूजन आई हो आपको नहीं हुई होगी। अगले टॉपिक की तरफ चलते हैं, इस कोलंबो पोर्ट के बारे में। देखो ये प्लेसेस इन न्यूज है एक तरह से, यहाँ पर आप देख पाओगे ये आपको कोलंबो पोर्ट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। देखो इंडिया ने ना कुछ रिजर्वेशंस रेज किए थे कि जो चाइना की रिसर्च वेसल है शी यान सिक्स, इसको यहाँ पे नहीं डॉक होना चाहिए, पर एक्चुअली इंडिया के कंसर्न्स रेज करने के बावजूद भी चाइना की जो रिसर्च वेसल है ना हमें यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। अब यहाँ पे चाइना का तो देखो यही कहना है कि ये नहीं है बिल्कुल हम रिसर्च के लिए आए हैं, इस तरह की चीज़ें करने आए हैं, पर नहीं, इंडिया का देखो बिल्कुल यहाँ पे मानना है कि चाइना की वेसल यहाँ पे श्रीलंका की धरती के ऊपर क्या कर रही है। डेफिनेटली इससे कुछ इंडिया के ऊपर निगरानी रखी जा सकती है या कुछ और मुद्दे हो सकते हैं जो यहाँ पे रेस किए जा सकते हैं। तो ये कुछ रीजंस की वजह से तो शी यान सिक्स का आप नाम ध्यान में रखिएगा। कल को शी यान सिक्स करके पूछ लेगा यूपीएससी कि क्या ये मून मिशन है चाइना का, नहीं, अरे भैया चाइना की रिसर्च व्हीकल है। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पे पता होनी चाहिए। कोलंबो पोर्ट बेसिकली क्या है, कंटेनर पोर्ट हमें यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, एंड साथ ही साथ बहुत इंपॉर्टेंट अपने आप में स्ट्रेटेजिक हब है, क्योंकि आप देखो जो भी चीज़ें इधर से आ रही हैं, ठीक है ना, बहुत ही इंपॉर्टेंट कनेक्टिंग पॉइंट यहाँ पे हमें देखने को मिल जाता है। <clears throat> उसके अलावा अगर हम बात करें ना, देखो चाइना की स्ट्रिंग ऑफ पर्ल पॉलिसी के बारे में आप यहाँ पे जानते ही होंगे। देखो जब मैं बात करना करता हूँ ना चाइना की स्ट्रिंग ऑफ पॉलिसी की, तो बेसिकली ना चाइना क्या कर रहा है ना, इंडियन ओशन रीजन के अराउंड वहां पर अपना नेटवर्क यहाँ पे एक तरह से एस्टेब्लिश कर रहा है। ये आप नोटिस करो इस पर्टिकुलर इमेज को। यहाँ पर आप जो बात करें ना स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स की, मोतियों की एक तरह से एक पूरी स्ट्रिंग सी बन रखी है। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे आपको श्रीलंका का हम्बनटोटा पोर्ट हो गया, मालदीव के अंदर हो गया, पाकिस्तान के अंदर ग्वादर पोर्ट हो गया, जिबूती हो गया आपका, बांग्लादेश के अंदर आपका चिटागोंग हो गया, उस तरह से म्यांमार है, और भी बहुत सारी इस तरह से आपका थाईलैंड हो गया, मलेशिया हो गया, कुछ वहाँ पर भी आपके इनके यहाँ पे आ, कुछ इस तरह से पोर्ट्स वगैरह इनके यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। अपने आप में देखो ये कमर्शियल पोर्ट्स हैं, पर कहीं ना कहीं गड़बड़ कल को हो सकती है, कल को ये नेवल फैसिलिटीज यहाँ पे इनको कन्वर्ट किया जा सकता है। तो इंडिया को पूरा इस तरह से ना एनसर्कल करने की यहाँ पे कोशिश है यहाँ पे चाइना की। तो ये चाइना की स्ट्रिंग ऑफ पर्ल पॉलिसी के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो कोलंबो पोर्ट हो गया, हम्बनटोटा पोर्ट हो गया, वो भी इस तरह से इनसर्कल करने की यहाँ पे चाइना की हमें यहाँ पे कोशिश देखने को मिल जाएगी। इंपॉर्टेंट देखो स्ट्रेटेजिक लोकेशन इसलिए बन जाती है क्योंकि देखो यहाँ पे यूरोप हो गया, ईस्ट एंड साउथ एशिया हो गया, पर्शियन गल्फ हो गया, कोई भी सामान इधर से जब जाना है तो बीच में देखो श्रीलंका तो आएगा ही। तो डेफिनेटली श्रीलंका के जो कोलंबो पोर्ट की लोकेशन ना अपने आप में बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेटेजिक हमें देखने को मिल जाती है। एक छोटा सा मुद्दा और है, ठीक है ना, दैट इज कि एक ना कंज्यूमर रिपोर्ट्स है, एक US based non profit consumer group है, उसने ये पाया है कि लेड और कैडमियम की जो मात्रा है ना वो आपकी चॉकलेट्स के अंदर काफ़ी अच्छी खासी देखने को मिल जाती है। और क्योंकि चॉकलेट के अंदर है तो बच्चे इनको खाएंगे, बच्चे खाएंगे चॉकलेट, पर असल में क्या खा रहे हैं, वो खा रहे हैं लेड हो गया, कैडमियम हो गया, और ये अपने आप में हैवी मेटल्स हैं। और ये चीज़ें होती हैं तो उसकी वजह से क्या होता है, आपकी किडनी को डैमेज हो सकता है, आपके रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स हो गया, अनीमिया हो गया, कैंसर हो गया, ब्लड की कमी हो सकती है, और बच्चों के अंदर डिप्रेशन हो गया, एंग्जाइटी हो गया, इरिटेशन हो गया, जो आजकल बच्चों के अंदर बहुत ज़्यादा देखने को मिल भी रही है इनफैक्ट। तो इसके पीछे का एक मेजर कारण चॉकलेट भी हो सकता है, ठीक है। तो कल को आपको ना एग्जाम के अंदर पूछे कि लेड और या इस तरह के हैवी मेटल्स का क्या नेगेटिव इंपैक्ट हो सकता है, वन टू थ्री कर, फोर करके आप, आपको स्टेटमेंट्स देगा, तो वहाँ पर सारे स्टेटमेंट ये ठीक हो जाएंगे कि हाँ उनसे लोअर आईक्यू स्कोर्स भी हो गया, सोचने में कुछ दिक्कतें हो गया, प्रेग्नेंट महिलाओं के अंदर काफ़ी दिक्कतें हमें देखने को मिलती हैं चॉकलेट्स की वजह से। तो ये सारे कुछ कंसर्न्स हमें यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं चॉकलेट के अंदर जो heavy level of lead and cadmium हमें जो देखने को मिलता है, ठीक है फ्रेंड्स। ये थी आज की डिस्कशन। इस डिस्कशन के बेसिस के ऊपर कुछ क्वेश्चन दे रहा हूँ जिनका मुझे आप नीचे कमेंट्स में कौन सा सही है कौन सा गलत है वो मुझे बताओगे। कल एथिक्स कमेटी का डिस्कस किया था तो इसका भी मुझे नीचे आंसर बता देना। उसी तरह से जो प्रैक्टिस क्वेश्चन है उनमें पहला क्वेश्चन आपका रहेगा with regards to rare disease. थोड़ा ना इंपॉर्टेंट मुद्दा है ये, इसको मैं कल काफी डिटेल में चर्चा करूंगा इसके ऊपर, चिंता मत करो, पर ट्राई करना जरूर इसका आंसर करने की। दूसरा है राफा क्रॉसिंग के बारे में, ये पैलेस्टीन News के बारे में क्वेश्चन है, तो इसका भी मुझे नीचे कमेंट्स में आंसर बताना। कल जो Homework दिया था उसका मैं आपको आंसर बता देता हूँ। पहला था इंटरनेशनल माइग्रेशन आउटलुक, तो क्या ये इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर माइग्रेशन के द्वारा है? नहीं। कल हमने देखा था ना ओईसीडी के बारे में, तो ओईसीडी यहाँ पे इसको रिलीज करती है, तो पहला स्टेटमेंट आपका फॉल्स हो जाएगा। आर्टिकल 142 के अंदर हमने डिस्कशन किया था किसके बारे में, कंप्लीट जस्टिस के बारे में, तो ये सेकंड स्टेटमेंट आपकी बिल्कुल करेक्ट है। स्नो लेपर्ड की बात करें तो डब्ल्यूपीओ के शेड्यूल वन के अंदर आता है, हाँ जी ये बात भी बिल्कुल आपकी करेक्ट हो जाएगी।
आगे चलते हैं। कल एक प्रैक्टिस क्वेश्चन दिया था क्वेश्चन आवर इन लोकसभा के बारे में। यहाँ पर क्या कह रहा है कि चलो इसका ना मुद्दा पहले डिस्कस कर लेते हैं, तीनों तरह के जो जो भी टाइप्स ऑफ होते हैं ना। पहला एक होता है आपका क्वेश्चन आवर। क्वेश्चन आवर क्या होता है? पहला घंटा होता है आपकी पार्लियामेंट्री सिटिंग का। यहाँ पर जो मेंबर्स होते हैं आपसे क्वेश्चंस पूछते हैं एंड कहीं ना कहीं फिर उनसे अकॉर्डिंगली उनके आंसर्स मिनिस्टर्स देते हैं। अब देखो क्वेश्चंस अलग अलग तरह के होते हैं। एक होता है आपका स्टार्ट क्वेश्चन। स्टार्ट क्वेश्चन एक एमपी पूछता है और यहाँ पर ना ये स्टार्ट क्वेश्चन कैसे दिया जाता है? ऑरली, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, ऑरल वाले क्वेश्चंस होते हैं। यहाँ पर क्या होता है, जब एक क्वेश्चन ऑरली पूछा गया तो यहाँ पर क्या हो गया, उसके सप्लीमेंट्री, उसके मतलब उसके ना जवाब के अंदर कुछ और क्वेश्चन भी यहाँ पे हमें पूछे जा सकते हैं। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। दूसरा चीज है अनस्टार्ड क्वेश्चंस के रिगार्डिंग। जब मैं बात करता हूँ अनस्टार्ड क्वेश्चंस की, ये वो क्वेश्चंस हैं जहां पर आपका रिटर्न रिप्लाई आता है मिनिस्ट्री से और यहाँ पर इनको कम से कम पंद्रह दिन पहले एडवांस में देना पड़ता है। ध्यान रखने वाली बात यह है, यहाँ पर सप्लीमेंट्री क्वेश्चंस परमिट नहीं होते हैं। तीसरा मुद्दा आ जाता है आपका शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन का। यहाँ पर क्या होता है, कुछ अर्जेंट पब्लिक इंपॉर्टेंस के रिगार्डिंग मैटर होता है, उसके रिगार्डिंग शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन हमें देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर दस दिन से कम का नोटिस देना होता है, ये ऑरली आंसर होते हैं और यहाँ पर भी सप्लीमेंट्री क्वेश्चन हो सकते हैं। अब हम इसको डिस्कस क्यों कर रहे हैं, क्योंकि देखो वही जो महुआ मोइत्रा वाला केस है ना चल रहा है, वहां पर ऐसा बोला गया है कि उन्होंने कुछ पैसे लिए थे ताकि वो क्वेश्चंस पूछना पाए। बेसिकली कैश फॉर क्वेरी इसको केस को नाम भी दिया गया है। जो भी होगा इसके ऊपर हम डिस्कशन कर लेंगे कभी जब इसका रिजल्ट आ जाएगा, पर अभी तो ऐसा ही मुद्दा चल रहा है। तो क्वेश्चन आवर हो गया आपका, स्टार्ट क्वेश्चन, अनस्टार्ट क्वेश्चन और आपका शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो एक्चुअल में अगर आप नोटिस करो तो आपको पहला स्टेटमेंट जो था, ठीक है ना, पहला स्टेटमेंट आपका बिल्कुल ठीक है। दूसरे स्टेटमेंट की बात कर रहे हैं कि शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन के अंदर सप्लीमेंट्री नहीं होते, ये गलत हो गया, पूछे जा सकते हैं। सप्लीमेंट्री क्वेश्चन आपके are not permitted in unstarred question, ये आपका तीसरे स्टेटमेंट आपका ठीक है। तो एक्चुअल में आपके नॉट करेक्ट कितने हैं, आपका सिर्फ एक ही स्टेटमेंट है जो कि नॉट करेक्ट है, तो ऑप्शन ए इसका आंसर बन जाएगा। दूसरा क्वेश्चन मैंने आपको जो कल पूछा था वो था with regard to this cyclone की जो नॉमेनक्लेचर होती है। तो यहाँ पर आप नोटिस करना, ये आप इमेज को यहाँ पे आप देखो, यहाँ पर जब आप इस इमेज को देखोगे ना, आप रियलाइज करोगे कि हाँ जी, यहाँ पर जैसे इंडिया वाला एरिया हो गया, यहाँ पर तो इसको साइक्लोन ही बोला जाता है। उसी तरह से जब आप बात करते हैं अटलांटिक ओशन वाले रीजन की, यहाँ पर इसका नाम क्या हो जाता है, इसका नाम हमें देखने को मिल जाता है यहाँ पे हरिकेन्स। उसी तरह से जब हम बात करते हैं ना वेस्टर्न पैसिफिक की, स्पेशली ये वाला एरिया, यहाँ पे इसका नाम क्या हो जाता है, टाइफून नाम हो जाता है वेस्टर्न पैसिफिक के अंदर। ऑस्ट्रेलिया वाले रीजन के लिए ना इंपॉर्टेंट नाम है दैट इज विली विलीस, ये नाम भी आप ध्यान में रखो। तो यहाँ पर जो आपको ऑप्शन दिए गए थे विली विलीस चाइना नहीं, ये आपका आ जाएगा ऑस्ट्रेलिया आ जाएगा। टाइफून्स की जब मैं बात करता हूँ ये आपका आ जाएगा वेस्टर्न पैसिफिक आ जाएगा। हरिकेन्स की जब मैं बात करता हूँ ना, तो हरिकेन्स आपको यहाँ पर अटलांटिक ओशन के अंदर देखने को मिलते हैं। तो तीनों के तीनों यहाँ पे आपके गलत हो जाएंगे, आंसर आपका बनेगा option number D, none of the above. ठीक है फ्रेंड्स, तो ये थी आज की डिस्कशन। अगर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram channel PW ONLYIAS official पे जाके इस लेक्चर की पीडीएफ को एक्सेस कर सकते हो और अपनी प्रिपरेशन को और भी बेहतर बना सकते हो। आई होप आज का सेशन आप सभी को अच्छे से समझ आया होगा। इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। Good bye and good luck.